हे गाइस, देखो इस वीडियो में आज के रेट में सीखने को मिलेगा, पैसा तो नहीं मिलने वाला लेकिन सीखने को मिलने वाला है, और सीखोगे तो भाई पैसा तो हर जगह आपको देखने को मिलेगा। देखो होता क्या है, अभी मान लेते किसी को अगर तीस रुपये का शेयर मिल जाता है और जिसका पाँच सौ रुपये का टारगेट दिया जा रहा है, पाँच सौ नहीं पाँच सौ पचास रुपये का टारगेट दिया जा रहा है, तो भाई तो लोग तो बोलेंगे बल्ले बल्ले, मतलब काफ़ी अच्छा प्रॉफिट होने वाला है कि नहीं है। कम से कम थर्टी रुपीज़ का stock five five hundred rupees नहीं जाएगा, कम से कम टू हंड्रेड रुपीज़ तो जाएगा, है कि नहीं। हम आधा भी लेके चलेंगे तो बहुत बड़ा प्रॉफिट होने वाला है। ऐसे भी मतलब प्रॉफिट तो बहुत बड़ा होने वाला है, लोग ऐसे सोचेंगे। यहाँ पर देखिएगा कुछ नोटिस की जगह यहाँ पर आपको पता चलेगा। अगर आप इकोनॉमिक्स टाइम में जाके देखोगे मार्केट में, तो भाई यहाँ पर कुछ ब्रोकर्स ने टारगेट दिए हैं, टारगेट दिए हैं। यहाँ पर टारगेट क्या दिया गया, स्टॉक का नाम देख लीजिए, स्टॉक का नाम यहाँ पर बताया गया, ये भी फोर्टी रुपीज़ का स्टॉक है। ये बताया गया सी ई एस सी लिमिटेड, जिसको खरीदने के लिए बोला गया है, यहाँ पर ध्यान से देखिए, और बोला गया है कि ये सेवेंटी सिक्स रुपीज़ में है और टारगेट जो यहाँ पर आपको बताया गया वो फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का है, फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का है। और ये जो लोग होते हैं ना, ये बड़े-बड़े प्लेयर्स होते हैं भाई, मतलब कि, आ, मतलब ये बहुत बड़े-बड़े प्लेयर्स होते हैं, इनके पास अथॉरिटी होती है और इनके पास, आ, बोल सकते हैं सम काइंड ऑफ पावर, मतलब इनके पास, आ, पावर होते हैं, बहुत बड़ा रिसर्च डिपार्टमेंट होता है, ये लोग करोड़ों रुपए खर्च करते हैं स्टॉक को रिसर्च करने में, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। और इन लोगों ने जो टारगेट दिया फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का टारगेट दिया। और ये तो ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है। ये है स्टॉक सेवेंटी सिक्स रुपीज़ पे चल रहा है। लंबे समय में इस कंपनी ने two thousand four hundred seventy nine rupees का प्रॉफिट दे रखा है। हाँ, कंपनी का चार्ट पैटर्न देखने के बाद टेक्निकली पता चलता है कि स्टॉक यहाँ से गिरने नहीं वाला है, हाँ प्रॉफिट देने वाला है, लेकिन इतना बड़ा मतलब पाँच सौ रुपये का टारगेट मेरे हिसाब से लगता है कुछ ज़्यादा हो गया, थोड़ा कम रहना चाहिए था मेरे हिसाब से। पावर जनरेशन डिस्ट्रीब्यूशन के लिए कंपनी काम करती है और कंपनी जो डिविडेंड देती, देती है ना, मतलब, अ, बहुत अच्छा डिविडेंड देती है। सिक्स परसेंट का डिविडेंड पावर जनरेशन डिस्ट्रीब्यूशन में कंपनी काम करती है, फिर भी सिक्स परसेंट डिविडेंड बहुत बड़ी चीज़ है कि नहीं, बहुत बड़ा चीज़ है भाई डिविडेंड। ये देख सकते हो। कंपनी के बारे में थोड़ी बहुत बेसिक जानकारी। टेन थाउजेंड करोड़ की मार्केट कैप की कंपनी है, देख लीजिए। पी आपको प्राइस टू अर्निंग आपको ट्वेल्व देखने को मिला, डिविडेंड फाइव पॉइंट एट एट, मैंने सिक्स परसेंट बोल दिया सॉरी। और कंपनी के पास जो डेट वगैरह है वो भी आप देख सकते हो। प्रमोटर्स के पास जो हिस्सेदारी है वो फिफ्टी टू परसेंट है। E P S earning per share यहाँ पर देख सकते हो, return on capital employed, return on equity यहाँ पर आपको देखने को मिला। तो ये सारी चीज़ें हैं और कंपनी का टारगेट आप लोगों ने देख लिया है यहाँ पर। और एक दिखाता हूँ जो ये देखिएगा, एक मिनट। तो यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर जाने के बाद नीचे जाना है, नीचे जाना है, नीचे जाना है। तो यही वो कंपनी थी ना, टारगेट। दूसरा भी यहाँ पे देख सकते हो, central bank of India thirty one rupees का है, फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का टारगेट दिया जा रहा है। अगर आप चाहो तो मैं इसको जूम करके भी दिखा सकता हूँ, ठीक है।
तो ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर अगर आप देखो A U small finance bank भी है, इसका भी target सेवन फिफ्टी दिया जा रहा है, ठीक है। तो लेकिन फिर भी ये थर्टी रुपीज़ का स्टॉक है, ओनली थर्टी रुपीज़ का स्टॉक है और target दिया जा रहा है फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, जो कि बहुत ज़्यादा है, है कि नहीं, बहुत ज़्यादा। और यहाँ पर भी देख लीजिएगा, तो एक ही ब्रोकर ने दोनों को target दिया, एल के पी सिक्योरिटीज़ ने। और ऐसे भी सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया आज के रेट में मतलब काफ़ी ऊपर है और मतलब पिछले छः महीने में तो अस्सी परसेंट तक का रिटर्न दिया है और ऑल टाइम लो पर है। तो क्या ये स्टॉक पाँच सौ रुपये पर जा पाएगा? पाँच सौ रुपये का target दिया गया। अब थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, मैंने क्या बोला था इस वीडियो में आपको पैसा वैसा नहीं देखने को मिलेगा, आपको केवल जो है सीखने को मिलेगा। इस वीडियो से हमें क्या सीखने को मिलता है, ये जो चीज़ें आपको दिखाई गई है ये थोड़ा कुछ गलत है, या तो फिर मान सकते हैं कि एल के पी जो भी सिक्योरिटी है उनके तरफ से कोई मिस्टेक हुआ है, या तो फिर वेबसाइट की तरफ से मिस्टेक हुआ है, या तो फिर बीच में किसी टाइप का एरर हुआ है। एरर मतलब समझो कि कंप्यूटर की तरफ से क्या होता है कि कुछ गलती कर देने के बाद जो है कंप्यूटर थोड़ा बोल सकते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर थोड़ा जो है अलग डेटा दिखाना स्टार्ट कर देती है, रिजल्ट बदल जाता है, तो उसको बोलते हैं एरर, कुछ मिस्टेक्स हैं, ठीक है ना। मिस्टेक्स भी बहुत टाइप के होते हैं, पार्टिल मिस्टेक हो सकते हैं, एरर ऑफ ओमिशन बोल सकते हैं, बहुत सारे आ, बोल सकते हैं यहाँ पर एरर है। तो ये स्टॉक पाँच सौ रुपये का target जो दिया गया है, आप इस आ, इस target की वजह से आप खरीदिएगा मत। ये जो दोनों स्टॉक के बारे में target दिया गया है ये मिस्टेक है मेरे तरफ से, मुझे लग रहा है कि मिस्टेक है किसी तरीके से, आप वो चीज़ देखकर आप मतलब क्यूरियोसिटी होकर आप खरीदिएगा मत। भाई ये थर्टी थाउजेंड करोड़ की कंपनी है, ये थर्टी रुपीज़ का स्टॉक अगर पाँच सौ रुपये चला जाएगा तो पता है H D F C bank को ये टक्कर देगा सामने से, H D F C, I C I C, Axis bank को है, एस बी आई बैंक को तो मतलब समझो कि कुछ समझेगा ही नहीं, समझ रहे हो। अगर ये पाँच सौ रुपये चला गया तो इसका मतलब क्या है कि मिस्टेक हुआ है। तो कहीं पर भी अगर आप स्टॉक Market के लिए वीडियो देख रहे हो या कुछ भी देख रहे हो तो मैं आपको बोलूँगा वो लोग अपना अच्छा ही बताने की कोशिश करते हैं, सामने वाला जो भी इंसान होता है वो आपको अच्छा ही बताने की कोशिश करता है। लेकिन क्या होता है कि एक दो बार क्या होता है कि मान लेते हैं कि मिस्टेक हो जाता है, सबसे मिस्टेक होता है, इंसान है तो मिस्टेक होगा ही होगा, ठीक है। कभी मिस्टेक हो जाता है, कभी मान लेते हैं कि आ, कुछ बताया गया और वहाँ पर आपको दूसरी चीज़ें दिखाई जा रही है, किसी स्टॉक का नाम बताया गया तो दूसरा आपको बताया जा रहा है, जो target बताया जा रहा है वो दूसरा आपको बताया, तो मिस्टेक मिस्टेक हो जाते हैं। तो इस वजह से मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि ये लोग जो बताते हैं आप टेंशन ना लीजिएगा, ये थोड़ा बहुत ठीक ही रहता है, लेकिन खुद भी हमें अपना रिसर्च करके चलना है, अपना रिसर्च करके चलना है। अब जिनको स्टॉक Market के बारे में पता नहीं है उन्होंने देखा, उन्होंने डायरेक्ट सुबह जाके खरीद लेंगे, भाई अब तो मैं मतलब सुबह होते ही मतलब जो है मैं छः महीने में एक साल में मैं राजा बन जाऊंगा, अब मुझे पैसे की कमी नहीं होने वाली, तो आप फंस जाओगे इसी तरीके से। थोड़ा बहुत मैच्योरिटी, मैच्योरिटी का मतलब समझ रहे हो ना, एक बच्चा होता है उसको बोल दो कि हाँ महल बनाएंगे, और जब वही बच्चा जब मान लेता है कि तीस साल का उम्र का हो जाता है और जॉब करना स्टार्ट हो जाता है तो बोलते हैं महल कहाँ बन पाएगा, एक छोटा सा घर बना के खुश रहेंगे। तो चीज़ें एज ए रियलिटी एक्सेप्ट करने की कोशिश कीजिएगा। ये मिस्टेक है, ये इसी वजह से मैं वीडियो बनाया था ताकि आप लोग मतलब गुमराह ना हो जाए और कहीं फंस ना जाए।
और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।